Hello everyone, welcome back to my channel class with mansi. तो जैसा कि आप सभी को पता है कि हम MP GK का टॉपिक बाय टॉपिक सारा चैप्टर्स कवर कर रहे हैं। तो आज बारी है mountains of MP के पढ़ने की। तो आज हम एमपी के पूरे माउंटेन रेंजेस को पढ़ेंगे, जिसको हम deep, deeply step by step cover करेंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, हमारे एमपी में टोटल टू माउंटेन रेंजेस हैं। एक का नाम है विंध्याचल माउंटेन, दूसरे का नाम है सतपुड़ा माउंटेन रेंजेस। आपने दोनों का नाम सुना होगा I hope. तो विंध्याचल जो रेंजेस हैं उसके तीन सब डिविजन्स हैं, यानी कि तीन रेंजेस में ये बटा हुआ है। और जो हमारा सतपुड़ा माउंटेन रेंजेस हैं उसमें भी तीन पार्ट्स में ये डिवाइडेड है। तो विंध्याचल माउंटेन्स में एक है Vindhyan ranges, next is Bhander and third is Kaimur ranges, जिसको भी हम डिटेल में कवर करेंगे। इसके अलावा सतपुड़ा माउंटेन रेंजेस में राजपीपला, महादेव और मैकाल रेंजेस, ये तीन इसके डिविजन्स हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम इसे टॉपिक बाय टॉपिक कवर करने शुरू कर देते हैं। तो सबसे पहले हम मैप पे इसकी लोकेशन देख लेते हैं कि कहाँ पर कौन सा माउंटेन लोकेटेड है। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि जो हमारा एमपी है उसमें सबसे ऊपर यानी ये वाला जो है ये विंध्याचल रेंजेस है। विंध्याचल रेंजेस मैंने आपको बताया तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है। एक का नाम है विंध्यन, एक का नाम है भांडेर और थर्ड का नाम है कैमूर। ये है कैमूर रेंजेस। तो दोस्तों देखिए, ये विंध्यन रेंजेस जो हैं यहाँ से शुरू होते हुए यहाँ पर भांडेर जो हमारी रेंजेस चलती हैं उसमें दमोह में हाईएस्ट पीक है गुडविल पीक, जिसको हमने फैक्ट्स में भी कवर किया था। गुडविल को सद्भावना पीक भी कहते हैं और ये मध्य प्रदेश की हाईएस्ट चोटी मानी जाती है। इसके अलावा यहाँ मालवा वाले रीजन में, इसके अलावा दोस्तों जो थर्ड पार्ट है हमारा वो है कैमूर रेंजेस, कैमूर mountains, इसको भी हम आगे चल के डिस्कस करेंगे। इसके अलावा दोस्तों जो हमारी सेकेंड माउंटेन रेंजेस है उसका नाम है सतपुड़ा माउंटेन रेंजेस, जिसको भी तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, जिसका नाम है पहले राजपीपला, फिर उसके बाद महादेव और फिर मैकाल mountains. तो चलिए अब हम शुरू करते हैं। तो जैसा कि आपको दिख रहा है कि विंध्याचल माउंटेन आपके सामने है। विंध्याचल, विंध्याचल माउंटेन में भी तीन पार्ट्स हैं, एक है विंध्यन, दूसरा है भांडेर, तीसरा है कैमूर। तो दोस्तों देखिए, ये जो विंध्यन रेंजेस हैं, सबसे पहले हम ये जो सारा लिखा हुआ है ये सब विंध्यन रेंजेस के बारे में है, तो पहले हम इसके बारे में पढ़ लेते हैं। तो सब विंध्यन रेंजेस, जैसा कि आपको पता चल रहा है कि ये मालवा वाले रीजन में है, ये सारा मालवा रीजन है। तो मालवा रीजन में मांडू नाम की एक जगह है जिसे सिटी ऑफ जॉय कहा जाता है। तो सिटी ऑफ जॉय मांडू वो कौन से माउंटेन रेंजेस के अंदर आती है? विंध्यन रेंजेस में। इसके अलावा अशरफी पैलेस, अशरफी महल जो है वो भी मांडू का ही पार्ट है। अशरफी का अगर महल यहाँ पर है तो अशरफी की हिल्स भी आपको यहीं मिलती है। तो एग्जाम में ये पूछने, पूछते हैं कि अशरफी हिल्स या अशरफी, अ, जो महल है वो कौन सी रेंजेस में पाया जाता है, तो वो विंध्यन रेंजेस के अंदर कवर होता है। इसके अलावा दोस्तों आपको पता होगा कि जो चंबल नदी है, हमारे एमपी में एक बहुत इंपॉर्टेंट नदी है चंबल नदी। चंबल नदी का जो ओरिजिन है वांगचू पॉइंट, वांचू पॉइंट जो है दोस्तों वो महू इंदौर में है। तो यहाँ ये वाला पॉइंट भी जो है वो विंध्या रेंज में, रेंजेस में ही आता है। इसके अलावा जानापाव की पहाड़ियाँ, ये मैं कई दफ़ा बता चुकी हूँ। जानापाव की जो पहाड़ियाँ हैं वो भी यहीं पर विंध्यन रेंजेस के अंदर ही आती हैं। सलकनपुर माँ बिजासन देवी का जो मंदिर है, आपने सीहोर डिस्ट्रिक्ट में सुना होगा, ये जो सलकनपुर माँ बिजासन देवी का मंदिर है ये भी यहीं पर ही है। इसके अलावा दोस्तों काकरी बर्डी की हिल्स, काकरी बर्डी की हिल्स जहाँ शिप जहाँ से शिप्रा नदी निकली है वो भी हमारा यहीं पर ही आता है। लास्ट में भीमबेटका की गुफाएं जो हाल ही में यूनेस्को में भी शामिल हैं, तो ये जो गुफाएं हैं ये रायसेन में है और ये भी विंध्यन रेंजेस का ही पार्ट है। I hope आपको ये पूरा पोर्शन समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। दोस्तों अब हम देखते हैं कि ये जो विंध्यन रेंजेस हैं ये हमारे एमपी के बिल्कुल सेंटर से भी होकर गुजर रही हैं, जिसके वजह से भोपाल रीजन भी इसमें कवर हो रहा है। भोपाल में टोटल कितने हिल्स है दोस्तों? भोपाल में पाँच हिल्स हैं। अब ये जो पाँच हिल्स हैं उसमें पहला है श्यामला हिल्स, सेकंड है न्योरी हिल्स, थर्ड है अरेरा हिल्स, इसके बाद कटारा हिल्स और ईदगाह हिल्स। वैसे तो ये सारे नाम सारे लोग जानते ही होंगे, लेकिन फिर भी इसको याद करने की एक स्मॉल सी ट्रिक है जिसका नाम है snake, S N A K E. S for Shyamala hills, N for Neori hills, A for Arera hills, K for Katara hills और E for Idgah hills. I hope अभी आपको याद भी हो जाएगा। इसके अलावा दोस्तों अब हम चलते हैं हमारे कैमूर रेंजेस की तरफ। कैमूर रेंजेस जो हैं इसमें जो इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना है हमें, जैसे कि आपको इसकी लोकेशन दिख रही है ये ईस्टर्न पार्ट में है। सबसे पहली चीज़ ये जो कैमूर रेंजेस है वो कहाँ पर है? ईस्टर्न पार्ट में। इसके अलावा दोस्तों कैमूर रेंजेस से एक नदी निकली है जिसका नाम है केन नदी। तो के फॉर कैमूर और के फॉर can आप याद रख सकते हैं। माँ शारदा देवी का मंदिर है यहाँ, क्योंकि यहीं पर ही मैहर भी है सतना में, जो मैहर है वहाँ पर माँ शारदा देवी का मंदिर है तो वो भी यहीं आता है। इसके अलावा दोस्तों ये जो त्रिकुट पर्वत है वो भी यहीं आता है। त्रिकुट पर्वत का नाम आपने सुना होगा और ये व्यापम पूछ भी चुका है। इसके अलावा दोस्तों ये जो कैमूर रेंजेस हैं ये एक वाटर डिवाइड का काम करती है, यानी कि ऊपर से बहती है दोस्तों यमुना नदी और नीचे से बहती है सोन नदी, और उन दोनों के बीच में ये कैमूर जो माउंटेन है वो आता है। तो इसलिए ये एक वाटर डिवाइड का भी काम करता है यमुना और सोन नदी के बीच में। तो दोस्तों इसके बाद हम चलते हैं विंध्या रेंजेस को, विंध्याचल रेंजेस के बारे में कुछ बातें पढ़ने। तो देखिए सबसे पहली चीज़ जो आपको इंपॉर्टेंट जानना है, आपसे पूछा जाए कि एमपी का ओल्डेस्ट माउंटेन कौन सा है, तो वो हमारा ये विंध्याचल पर्वत ही एमपी का ओल्डेस्ट माउंटेन माना जाता है। ये तो हिमाचल माउंटेन से भी पुराना माना गया है। इसके अलावा दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट है कि ये जो विंध्यन विंध्याचल जो mountains हैं ये रेसिडुअल माउंटेन है। रेसिडुअल का मतलब क्या होता है दोस्तों? अवशिष्ट। अवशिष्ट यानी कि जो हमारे यहाँ पर चट्टानें वगैरह गिरती हैं या हमारे आंधी तूफान जो चलता है उसकी वजह से जो पहाड़ बनते जाते हैं, एक दूसरे के ऊपर चढ़ते जाते हैं, उससे ही जो माउंटेन बनता है उसको हम बोलते हैं रेसिडियल माउंटेन। इसके अलावा इसकी जो लेंथ है दोस्तों वो 1050 किलोमीटर है, यानी कि ये काफ़ी लंबा है और ये हमारे एमपी से शुरू होकर झारखंड बिहार तक का ईस्ट में एरिया कवर करता है, तो ये काफ़ी बड़ा माउंटेन है।
इसके अलावा दोस्तों मेन बात ये भी है कि ये हमारे इंडिया को दो पार्ट्स में डिवाइड करता है। हम जो बोलते हैं नॉर्थ इंडिया और साउथ इंडिया, तो आज आप ये भी जानिए कि इसको किस बेसिस पे कहा जाता है। तो दोस्तों ये जो हमारा विंध्याचल पर्वत है वही एक तरीके से डिवाइडर का काम करता है नॉर्थ इंडिया और साउथ इंडिया के बीच में। इसके अलावा ये एक वाटर शेड भी है, यानी कि नॉर्थ की नदियों को साउथ में आने से और साउथ की नदियों को नॉर्थ में जाने से जो रोकता है वो यही पर्वत होता है। तो आप इसको भी अच्छे से याद रखिए। चलिए दोस्तों, इसी के साथ विंध्याचल पर्वत हमारा खत्म होता है। अब हम चलते हैं सतपुड़ा रेंजेस की तरफ। तो सतपुड़ा रेंजेस जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये हमारे एमपी के साउथ में है। साउथ में है तो ये आपको दिख रहा होगा कि ये नर्मदा नदी बह रही है और नर्मदा नदी के नीचे ये हमारा सतपुड़ा रेंजेस है। तो देखिए दोस्तों, सतपुड़ा माउंटेन रेंजेस जो हैं इसमें तीन इसकी श्रेणियां हैं, तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है। सबसे पहला है राजपीपला, इसके बाद महादेव और फिर मैकाल। अब हम इसे वन बाय वन पढ़ेंगे। देखिए सबसे पहले हम देखते हैं कि ये जो सतपुड़ा रेंजेस है ये कहाँ पर लोकेटेड है। ये नर्मदा नदी के साउथ में लोकेटेड है दोस्तों। साउथ में मतलब ये नर्मदा नदी है और नर्मदा नदी के नीचे यानी दक्षिण दिशा में ये स्थित है। इसके अलावा ये एक ब्लॉक माउंटेन है। ब्लॉक माउंटेन मतलब क्या होता है दोस्तों, एक ऐसा पहाड़ जो ऊपर की तरफ हो और फिर वहाँ से ज़मीन नीचे झुक रही हो और फिर ये ऊपर हो, तो इस तरीके का जो पहाड़ बनता है उसको ब्लॉक माउंटेन कहते हैं। तो ये भी एक ऐसा ही पहाड़ है, ये पहले ऊपर जाता है फिर नर्मदा नदी की गहराई आती है इसके बीच में, तो ये भी एक ब्लॉक माउंटेन हो गया। इसके अलावा दोस्तों ये मध्य प्रदेश की साउदर्न बाउंड्री को डिफाइन करता है। मतलब कि देखिए जैसे कि ये हमारा एमपी है तो ये एमपी की जो लास्ट साउदर्न बाउंड्री है ये उसी को तो कहीं ना कहीं उसी से जुड़ा हुआ है, तो ये साउदर्न बाउंड्री को बताता है। इसके अलावा एमपी को महाराष्ट्र से सेपरेट करने का काम भी यही हमारा सतपुड़ा रेंजेस करते हैं। इसके अलावा दोस्तों जो हमारी नॉर्थ में नर्मदा नदी है और नीचे यानी साउथ में जो ताप्ती नदी है ये उसके भी बीच में है। तो दोस्तों मैं यहीं पर आपको एक ट्रिक बता देती हूँ, आपको याद करने में बहुत आसानी होगी। वनस्ता, V N S T A. तो देखिए आपको इससे क्या हेल्प मिलेगी। We for होता है दोस्तों विंध्याचल पर्वत, एन फॉर होता है नर्मदा नदी, फिर एस फॉर होता है सतपुड़ा रेंजेस, फिर टी फॉर होता है दोस्तों ताप्ती नदी, इसके बाद आता है अरावली रेंजेस। तो दोस्तों देखिए ये V for Vindhyachal, S for Satpura और ए फॉर अरावली। तो ये तीनों जो है ये हमारे mountains हैं और इसके बीच में ये दो रिवर्स आती हैं, पहले नर्मदा और फिर ये ताप्ती। तो वनस्ता इसकी ईजी सी ट्रिक है। I hope दोस्तों आपको ये याद करने में आसानी होगी। और अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो आप इसे लाइक करिए, और अगर आपको किसी भी टॉपिक में डाउट हो रहा है या आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। तो हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, जैसा कि मैं आपको बता चुकी हूँ कि जो सतपुड़ा मैकाल रेंजेस हैं इसको तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। इसकी तीन डिविजन्स हैं, राजपीपला, महादेव और मैकाल रेंजेस। तो जिसको अब हम वन बाय वन पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं राजपीपला के बारे में। तो देखिए ये है हमारी राजपीपला माउंटेन रेंजेस, जिसका एक्सटेंशन कहाँ से दोस्तों, गुजरात से शुरू होकर बुरहानपुर तक के जाता है। इसके अलावा ये दोस्तों जो मैकाल रेंजेस हैं उसका वेस्टर्न पार्ट है, वेस्टर्न साइड में ये लोकेटेड है। इसके अलावा यहाँ पर दोस्तों बीच में बुरहानपुर पास भी है, तो जो गेटवे ऑफ साउथ कहलाता है। तो आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है कि गेटवे ऑफ साउथ के नाम से किसे जाना जाता है, तो उसका नाम क्या है दोस्तों, बुरहानपुर पास। इसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि यहाँ की जो टोपोग्राफी है, टोपोग्राफी का मतलब क्या होता है कि यहाँ की जो लैंड लोकेशन है या जो एरिया है वो कैसा है। तो ये कैसा है दोस्तों, डिफॉर्म्ड और अनइवन। डिफॉर्म्ड और अनइवन मतलब क्या, ऊपर नीचे इसका जो स्ट्रक्चर है वो पैरेलल नहीं है या स्ट्रेट नहीं है, वो ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता है। इसके अलावा हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, इसकी कुछ इंपॉर्टेंट प्लेसेस हम देख लेते हैं। यहाँ पर कुछ हिल्स हैं जैसे कि अखरानी हिल्स, इसके अलावा दोस्तों बड़वानी हिल्स, बीजागढ़ हिल्स, असीरगढ़ हिल्स, ये सब बहुत पूछी जाती हैं, तो आप इनको एक बार अच्छे से रीड कर लीजिएगा। इसके अलावा ताप्ती नदी भी यहीं से निकलती है। अभी जो मैंने आपको वो वनस्ता वाली ट्रिक बताई, तो दोस्तों ये जो ताप्ती नदी है ये भी यहीं से राजपीपला वाले रेंजेस से ही निकलती है। I hope आपको ये पूरा समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट पार्ट की तरफ, जिसका नाम है महादेव रेंजेस। तो दोस्तों ये हमारी सतपुड़ा रेंजेस का बिल्कुल सेंटर पार्ट है, सेंट्रल माउंटेन रेंजेस इसको कहा जाता है। ये बिल्कुल बीचों बीच है। इसके अलावा इसमें जो डिस्ट्रिक्ट्स इंक्लूडेड हैं वो है होशंगाबाद, छिंदवाड़ा, नरसिंहपुर, सियोनी। तो आप देखते होंगे कि पूरा जबलपुर वाला रीजन जो है वो लगभग इसमें कवर हो रहा है, जबलपुर और होशंगाबाद वाला डिवीजन। इसके अलावा दोस्तों जो पचमढ़ी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पचमढ़ी जो है वो सतपुड़ा की कौन सी डिवीजन में आती है, कौन से पार्ट में आती है। तो जो पचमढ़ी हिल्स हैं उसको हम क्वीन ऑफ सतपुड़ा कहते हैं, वो महादेव रेंज का ही एक पार्ट है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर लार्जेस्ट कोल डिपॉजिट्स है, यानी बहुत सारा कोयला बड़ी मात्रा में यहाँ पर पाया जाता है। इसके अलावा हम चलते हैं इसकी कुछ इंपॉर्टेंट हिल्स की तरफ। तो यहाँ पर नंदीगढ़, पचमढ़ी में एक हिल है नंदीगढ़, चौरागढ़ और कालीभीत की पहाड़ियाँ जो कि बैतूल में है, बहुत ही फेमस है कालीभीत की पहाड़ियाँ, वो भी महादेव रेंजेस पे ही पाई जाती हैं। इसके अलावा अब हम देखते हैं धूपगढ़। धूपगढ़ पीक मैं आपको बता चुकी हूँ जब मैंने आपको हाईएस्ट पीक ऑफ एमपी बताया था। तो धूपगढ़ जिसकी हाइट है 1350 मीटर, ये एमपी का हाईएस्ट पीक है और जो कि महादेव रेंज में आता है। ये हमारे पीएससी के प्रीलिम्स में भी पूछा गया है, तो आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। इसके अलावा दोस्तों तवा नदी जो है वो इसी पार्ट से निकलती है। जैसे अभी मैंने आपको बताया था ताप्ती नदी राजपीपला से निकलती है, वैसे ही तवा नदी जो है वो महादेव से निकलती है। अब हम चलते हैं इसके लास्ट पार्ट की तरफ, जिसका नाम है मैकाल माउंटेन रेंजेस। ये जो मैकाल माउंटेन रेंजेस होता है ये सतपुड़ा मैकाल रेंजेस का सबसे लास्ट वाला यानी ईस्टर्न पार्ट है। इसके अलावा इसका एक्सटेंशन जो है वो एमपी से होते हुए छोटा नागपुर प्लेट्यू तक जाता है ईस्ट में। तो ये बहुत ही वास्ट है।
इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर बहुत घने जंगल, डेंस फॉरेस्ट पाए जाते हैं और यहाँ का जो क्लाइमेट है वो बहुत ही कूल है, ठंडा सा इसका यहाँ का क्लाइमेट है। इसके अलावा जो आपने अमरकंटक का नाम सुना होगा, जहाँ से नर्मदा नदी निकली है, तो दोस्तों वो भी यहीं पर ही आता है। जो अमरकंटक प्लेट्यू है, नर्मदा, सोन और जोहिला नदी जो है वो यहीं से निकली है। इसके अलावा जो हमने जब रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टेट्स पढ़ा था उसमें हमने पढ़ा था एमपी और छत्तीसगढ़ के बीच में एक एरिया आता है जिसका नाम है किरार घाटी। ये जो किरार वैली है दोस्तों सेवन किलोमीटर स्क्वायर इसकी, जिसकी वजह से एमपी और सीजी यानी एमपी और छत्तीसगढ़ के बीच में हमेशा डिस्प्यूट होता है, वो भी यहीं पर ही लोकेटेड है। इसके अलावा यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं जैसे कि लांजी हिल्स जो कि बालाघाट में है, अमरकंटक हिल्स, तो अमरकंटक प्लेट्यू यहीं पे है तो हिल्स भी यहीं होंगी। इसके अलावा दोस्तों ये जो मैकाल रेंज है, मैकाल रेंजेस जो हैं उसका शेप कैसा है, उसका शेप है हाफ मून यानी अर्ध चंद्र, ऐसा कुछ इसका शेप। इसके अलावा इसको वॉल्केनिक इन ओरिजिन माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि किसी टाइम पे वॉल्केनो इरप्ट हुआ होगा, वॉल्केनो फटा होगा, तो उसी से ये माउंटेन रेंजेस जो है वो बनी है। इसके अलावा इसकी जो यानी पर्टिकुलर मैकाल माउंटेन रेंज की जो हाईएस्ट पीक है वो क्या है दोस्तों, वो है अमरकंटक। तो इसी के साथ हमारी तीनों जो माउंटेन रेंजेस है उसकी हमने पीक पढ़ ली, तो आप इसको एक बार अच्छे से पढ़ लीजिएगा। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा ये जो mountains ऑफ एमपी है ये कंप्लीट हो चुका है। और अगर आपको इससे रिलेटेड कोई डाउट्स हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और एमपी की और भी कई सारे पार्ट्स मैंने कवर किए हैं, आप उन्हें भी देख सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो आप उसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.